जैहिंद नमस्कार दोस्तों अगर आप आरपी आफ कॉंश्टेबल एसाई के लिए फॉर्म को अबेदन किया था तो इस बीच आप सब के लिए यहाँ पर बड़ी अब्डेट निकल के आ चुकी है आप सभी जानते होंगे कि एसाई का फांदली यहाँ पर एक्जाम डेट ज है वह जनवरी में यहाँ पर शुरू होने वाले हैं तो यह बात यहाँ पर बिल्कुल सही है लेकिन उससे भी बड़ी यहाँ पर अप्डेट निकल के आ रही है कि अब हम आप एकजाम के त्यारी को कैसे करेंगे क्योंकि अप समय जो है काफी करीब आ चुका है तो चले फि को यहां पर फॉर्म शीटर्ट चेक करके दिखाने वाला हूं कॉंश्टेबल का इसको लेकर बच्छे बरलगातार परेसान थे कि अखिर कॉंश्टेबल का फॉर्म शीटर्ट चेक करते समय यहां पर क्या अपडेट आ रहा है वह मैं चलिए आपको इस वीडिव में दिखा द कि कॉंश्टेबल एसाई को मिलाकर यहां पर 4660 वेकेंसी आप सब के लिए यहां पर निकाली गई थी यह वेकेंसी बहुत जल्द यहां पर बढ़के मतलब अगर बोल सकते हैं इक्जाम से पहले इस वेकेंसी को यहां पर बढ़ा के कम से कम अगर बात की जाए तो 18,000 वेके से ही सिर्फ निकल किया हुई थी उसके लिए यहां पर 15,000 प्लस फार्म अप्लाई हो चुका है वहीं अगर कॉंश्टेबल की बात करें तो 4,200 प्लस वेकेंसी निकल किया हुई थी तो कॉंश्टेबल के लिए यहां पर कितने फार्म अबिदन हो सकते हैं इसका आखड़ा जो है भी नहीं मिल पाया है लेकिन अगर मैं आप लगवग लेकर चलूं तो कम से कम अगर बात की जाए कम से कम यहां पर कॉंश्टेबल के लिए भी 40,000,000 फलस फार्म ही इसके लिए यहां पर अप्लाई हुए होंगी को कि बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो कि SI के लिए फ बात करो तो अगर मैं फार्म की बात करूं तो लगवग यहां पर 55,000,000 के करीब यहां पर फॉर्म जो है वह वह अपलाई हुआ है और सबसे बड़ी बात यहां पर एकनिकल के आ रही है कि RTI दोरा रिपलाई यहां था इस सिर्फ यहां पर SI के बारे में बताया गया कि SI के बारे में 15,000,000 हावेदन जो है वो हुए है कितने हुए 15,000,000 लेकिन कॉंस्टिबल का जो अपडेट था वो नहीं दे पाए क्योंकि कॉंस्टिबल के बारे में जानकारी इकठा हो रही थी मतलब प्रोसेस जो था वो चल रहा था और जैसे प्रोसेस यहां पर कंप्रेट होगा तो कॉंस्टिबल की बारे में भी अपडेट जो है आगे आने वाले समय में आपको मिल जाएगी अब यहां पर बड़ा मुद्दा रहा एक्जाम को लेकर तो एक्जाम आप सब कहां पर सब के एक कुश्चान ही नहीं है यह सेलेक्टेट कुश्चन है ठीक है इसी में आप सभी को पिछले साल के भी कुछ कुश्चन इंकलूड है मतलब समली थे इन चार जार में आप अगर इसे लेकर पड़ते हैं तो अपनी आर्पी आप कॉंस्टिबल और साई में अपनी एक 300 लेकर इस वाट्सप नंबर पर भेज देना है और टीम आपको यहां पर पीडियाप दे देगी आर्पी आप कॉंस्टिबल साई की त्यारी करने वाले बहुत सारे बच्चों ने लेकर पड़ा है कॉंपरिशन बड़ा है सेलेक्शन चाहिए तो त्यारी सुरू कर और यहां पर GS के जिस पकार से रेलोव में कुछिसन पूछे जाते हैं वो सारे कुछिसन आपको इस 4000 कुछिसन में देखने को मिल जाएगा और मैथ और जिजनिंग के वो टॉपिक आप सभी को इन 4000 के PDF में देखने को मिलने वाला है जो कि आपके एकजाब में हर बार देख से भेज दिया जाएगा अभी इसली में कर पी आफ कॉंस्टीने को लेकर लेकर नृट्स यहां पर जारी किया गया है जिसमें कुछ एकजाम डेट बारे में बहुतनी विस्तार इक्जाम से पनोटिस बढ़र देखेंगे तो आर्पीप को ठोड़कर यहां पे SI की बार बार और एक्जाम किस-किस डेट पर होने वाला है यहां पर दिसंबर को और होने वाला है और यहां पर हम लाउस्ट एक्जाम की बात करें, तो वो होगा आप सभी को यहां पे 17-12-2024 जानी 17 दिसंबर 2024 को यहाँ पर लाश्ट एक्जाम होने वाला है उसके बार अगर हम बात करें तो जनवरी में कॉंस्टेबल के एक्जाम होने बिलकुल यहाँ पर फिक्स हैं और आप सभी को बता दूँ इसी महीने यानि नवंबर के लाश्ट तक आप सभी को आरपी अप कॉ 1000 प्रस्ट मिलने वाले हैं और यह प्रस्ट नहीं है यह आपके सेलेक्शन है ठीक है तो आप इसे लेका ज़रूर पढ़िएगा अगर आपको सेलेक्शन चाहिए तो ठीक है तो चलिए फिर आज की वीडियों मार यहीं तक रही और जनवरी में कॉंस्टेबल के एक्जाम ब आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है और चार दिन पहले आप सभी अपना यहां पर फुल अड्मिट कार्ड पी डाउनलोड कर सकते हैं बेकाइदे यहां पर हर एक जानकारी अड्मिट कार्ड में लिखा रहेगा तो बिना देरी करते हुए लग जाए अपने इस्टड़ के लिए भी बुलाया जाएगा अगर आप इस्टड़ी में मतलब अगर आप पेपर में नमबर अच्छा खासा लेकर आएंगे तभी आप सभी आप आगे बढ़ सकेंगे और पेपर में अच्छा नमबर लाने के लिए आप 89 की पीड़ लेकर जरूर पढ़िएगा उसमें बेश टीचर मिलकर उस पीड़ आप को त्यार किया हैं तो कि आपके आगे आने वाले एक्जाम में वहीं से कोई शान आप सबको जरूर देखने को मिलेंगे ठीक हैं तो से लिए फिर मिलते हैं किसी नए भरती और नए जानकारी साथ तक लिए जया हिंद बंदे मात्रम